मैंने मेरी salasar balaji की यात्रा खाटू श्याम जी के दरबार से शुरू की है। आप देख सकते हैं ये बसेस जो हैं ये खाटू श्याम जी के तोरण द्वार से जाती हैं। पर पर्सन ये सिक्सटी रुपीज़ यानी साठ रुपये लेती हैं। वहाँ से आपको जाने के लिए दो बसेस चेंज करनी पड़ती है, खाटू श्याम जी से सीकर तक और सीकर से दूसरी बस बस वाले ही प्रोवाइड करवा देते हैं। और उससे आगे जाने के लिए माहौल बहुत अच्छा है, रोड बहुत अच्छा है, कोई परेशानी नहीं होती आपको रास्ते में जाने के लिए। आप देख सकते हैं कितना प्यारा हरियाली भरा रोड है, खेत खलियान है। खाटू श्याम मंदिर से salasar balaji की कुल दूरी एक सौ एक किलोमीटर है, जिसमें एक घंटा आपको सालासर मंदिर पहुंचने में लगेगा। यदि आप बस द्वारा सालासर जी के मंदिर में जा रहे हैं तो राजस्थान राज्य परिवहन की जो रोडवेज होती हैं वह बसें भी चलती हैं, जिसकी मदद से आप salasar balaji के जा सकते हैं। आपको यह बसेज जयपुर, जोधपुर से प्रतिदिन मिल जाएंगी और वहाँ पर जाने के लिए आप बस के अलावा साथ साथ आप टैक्सी, कैब भी बुक करके बालाजी के द्वार जा सकते हैं। यदि आप ट्रेन से salasar balaji के मंदिर जाना चाहते हैं तो आपको salasar balaji के मंदिर जाने के लिए उनके सबसे समीप का जो स्टेशन है वह है सुजानगढ़, वहां पर जाना होगा। सुजानगढ़ से मंदिर पहुंचने में केवल बत्तीस मिनट का समय लगता है। आपको सुजानगढ़ के लिए ट्रेनें बड़े बड़े शहरों जैसे दिल्ली से, जयपुर से, बीकानेर से आदि सभी जगहों से बड़ी आसानी से ट्रेन मिल जाएंगी। यदि आप हवाई मार्ग से salasar balaji के मंदिर जाना चाहते हैं तो आपको बालाजी के सबसे निकटतम जयपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर लैंड करना होगा, जिसके बाद आपको salasar balaji mandir जाने के लिए टैक्सी देखनी मिलेगी, जिसमें आप सालासर मंदिर पहुंच सकते हैं, लेकिन उसमें तीन घंटे का पूरा पूरा समय लगेगा। मरुधरा राजस्थान के चूरू जिले में स्थित है ram जी के प्रिय भक्त और ज्ञानियों में अग्रगण्य हमारे महाबली hanuman जी का सिद्ध मंदिर। धर्म यात्रा की इस कड़ी में हम आपको लेकर चल रहे हैं अंजनी नंदन श्री hanuman जी के मंदिर सालासर धाम। बोलो salasar balaji महाराज की जय। salasar balaji के नाम से प्रसिद्ध इस मंदिर की स्थापना मोहनदास जी महाराज द्वारा विक्रम संवत अठारह सौ ग्यारह में श्रावण मास की शुक्ल नवमी को की गई थी। ऐसी मान्यता है कि मोहनदास जी की भक्ति से प्रसन्न होकर hanuman जी नागौर के असोटा में मूर्ति के रूप में प्रकट हुए और अपने भक्त की मनोकामना पूर्ण की।
असोटा में एक किसान खेत जोत रहा था, तभी उसके हल की नोक किसी कठोर चीज से जा टकराई। उसे निकालकर उसने देखा तो एक पत्थर था। किसान ने अपने अंगोछे से पत्थर को पोंछा तो साफ करते ही उस पर बालाजी की छवि नजर आ गई। इतने में ही किसान की पत्नी उसका खाना लेकर आई जिसमें चूरमा था। उसने बालाजी की मूर्ति को बाजरे के चूरमे का भोग लगा दिया। यही कारण है कि श्री बालाजी को तभी से चूरमे का भोग लगाया जाता है। कहते हैं जिस दिन ये मूर्ति प्रकट हुई उस रात बालाजी ने सपने में असोटा के ठाकुर को अपनी मूर्ति सालासर ले जाने के लिए कहा। दूसरी तरफ मोहनदास जी को सपने में बताया कि जिस बैलगाड़ी में मूर्ति सालासर पहुंचेगी उसे सालासर पहुंचने पर कोई भी नहीं चलाएगा और ना ही हाथ लगाएगा। जहां बैलगाड़ी खुद रुक जाए वहीं मेरी मूर्ति स्थापित कर देना। सपने में मिले निर्देश के अनुसार ही मूर्ति को वर्तमान समय में जो सालासर जी का मंदिर है वहीं पर स्थापित कर दिया गया और बैलगाड़ी भी यहीं आकर रुक गई। बोलो सालासर महाराज की जय। पूरे भारत में एकमात्र सालासर में ही दाढ़ी मूछों वाले hanuman जी हैं, यानी बालाजी हैं। मित्रों, इसके पीछे एक मान्यता यह भी है कि मोहनदास जी को पहली बार बालाजी ने दाढ़ी मूछों के साथ ही दर्शन दिए थे, जिस पर मोहनदास जी ने इसी रूप में बालाजी को प्रकट होने के लिए कहा था। इसीलिए hanuman जी यहाँ पर दाढ़ी मूछों में स्थित हैं। बालाजी की धुनी को चमत्कारी माना जाता है। कहते हैं बाबा मोहनदास जी ने तीन सौ साल पहले इसी धुनी को जलाया था, जो आज भी अखंड प्रज्वलित है। मित्रों, हर वर्ष यहाँ पर चैत्र पूर्णिमा और अश्विन पूर्णिमा के दिन बड़े बड़े मेले का आयोजन होता है, जिसमें बहुत ज़्यादा भीड़ होती है और इस मंदिर के दर्शन के लिए लाखों की संख्या में श्रद्धालु देश भर से आते हैं। इसमें ज़्यादा भीड़ होने के कारण यहाँ पर मंदिर द्वारा, प्रशासन द्वारा इसकी व्यवस्था बहुत ही सुचारू रूप से की जाती है। अगर आप बालाजी के दर्शन के लिए जाना चाहते हैं तो भीड़ से घबराइए मत, आपको salasar balaji के दर्शन बहुत ही आराम से बिना परेशानी के हो जाएंगे। तो आइए मित्रों, आपको salasar balaji के पवित्र दर्शन करवाते हैं। बोलो salasar balaji महाराज की जय। एक बार कमेंट्स में जय salasar balaji अवश्य लिखिएगा मित्रों। आप यहाँ पर देख सकते हैं मंदिर के बाहर निकलते ही कितनी सुंदर यहाँ पर मार्केट है। देख सकते हैं आप यहाँ पर बच्चों के लिए खेल खिलौने और बालाजी की संबंधित जितनी भी पूज्य सामग्री ले सकते हैं। और यह देख सकते हैं कितनी बड़ी यहाँ पर धर्मशाला है। अगर आप यहाँ पर रुकना चाहते हैं तो धर्मशाला की भी यहाँ पर सुचारू रूप से व्यवस्था है। देख सकते हैं बच्चों के लिए कितनी प्यारी प्यारी चीज़ें हैं जो बच्चे यहाँ पर ले रहे हैं। सामने आपको यहाँ पर खाने के खाद्य पदार्थों की चीज़ें मिल जाएंगी। श्री सालासर बालाजी के प्रसाद की भी यहाँ पर दुकानें हैं। बालाजी को बूंदी के लड्डू और चूरमा आप कुछ भी विशेष तौर पर चढ़ा सकते हैं, नारियल भी चढ़ा सकते हैं अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए। इसके पश्चात यहाँ पर सीधा सालासर मंदिर जी के सामने ही एक अबोहर धर्मशाला है। यह धर्मशाला बहुत ही सुंदर है और नए ढंग से बनाई गई है। आप इसको अंदर से भी देख सकते हैं, मैंने इसके अंदर की भी वीडियो बनाई है। ये सारे रूम हैं जो बिल्कुल साफ सुथरे बनाए गए हैं। ये रूम है, आप देख सकते हैं। यह आपको यहाँ पर दो सौ से लेकर पाँच सौ तक पर्सन्स के हिसाब से, यानी लोगों के हिसाब से आप जितने भी जा रहे हैं उस हिसाब से मिल जाएगा। और मित्रों एक और चीज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट, अगर आप वहाँ पर खाना चाहते हैं तो ये पंडित जी का पवित्र भोजनालय है। मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, लेकिन ये सालासर मंदिर जी के बिल्कुल सामने अपोजिट साइड में है। यहाँ पर आप सौ रुपये में अनलिमिटेड खाना खा सकते हैं और बहुत ही शुद्ध शाकाहारी भोजन है, भरपेट खा सकते हैं। चलिए अब यहाँ से बालाजी के दर्शन करके हम अपने घर की ओर चलते हैं। हमने बस ली थी जो कि सालासर जी के पास ही बस स्टैंड है, यहाँ से मुश्किल से एक किलोमीटर है बालाजी के मंदिर से। तो एंड में एक बार दिल से जयकारा लगा दीजिए, बोलो salasar balaji महाराज की जय। अब आपको salasar balaji आने का बजट बता देती हूँ मित्रों। अगर आप बस से आते हैं तो आपका एक सौ बीस रुपये पर पर्सन किराया लगेगा। आप रूम लेते हैं तो चार सौ से पाँच सौ तक की धर्मशाला मिल जाएगी। खाना सौ रुपये में पंडित जी भोजनालय से अनलिमिटेड है। टोटल बजट आपका हज़ार से बारह सौ तक का यहाँ मंदिर आने का लगेगा। बोलो salasar balaji महाराज की जय। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो मित्रों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय सिया ram मित्रों।